नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बाबा आयुर्वेदा में। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे Bhui Awla की पहचान और उसके फ़ायदों के बारे में। Bhui Awla की तीन जातियाँ होती है, जिनमें से एक Bhui Awla लाल की वीडियो हाल ही में मैंने यूट्यूब पर डाली है और दूसरी यह है जो सबसे छोटी है। आज हम इसकी पहचान और इसके फ़ायदों के बारे में बात करेंगे। Bhui Awla शुद्ध वनस्पति बरसात के दिनों में सर्वत्र पैदा होती है। इसके पत्ते बहुत छोटे, आंवला के पत्तों के समान तथा लंबगोल और सकंडे होते हैं। पत्ते के पिछले भाग में हरे पीले रंग के छोटे छोटे फल आते हैं, जिनका स्वाद आंवले के समान होता है। बरसात के आखिर में यह वनस्पति सूख जाती है, इसलिए इसको कार्तिक मास में संग्रह करके सुखाकर रख लेना चाहिए और समय समय पर इसका इस्तेमाल करना चाहिए। आयुर्वेदानुसार Bhui Awla कसेला, खट्टा, शीतल, पित्त और प्रमेह को नष्ट करने वाला, मूत्र की रुकावट को मिटाने वाला और दाह को शांत करने वाला होता है। इसके अलावा यह विषनाशक और पुत्रदायक है। बात करें Bhui Awla के फायदों की, तो इसका दूध या रस घाव पर लगाने से वह जल्दी भर जाता है। खुजली, इसके पत्तों के पुलटिस में नमक मिलाकर लगाने से खुजली मिटती है। रगड़, इसके पत्तों को पीसकर स्किन की रगड़ पर लगाने से पीड़ा मिट जाती है। कामला अर्थात पीलिया, इसकी सवा तोला ताजी जड़ को दूध के साथ पीस छानकर दिन में दो बार पिलाने से पीलिया रोग मिटता है। पुरानी संग्रहणी, इसकी कोमल कोपलों को मेथी के बीजों के साथ देने से पुरानी संग्रहणी मिटती है। जलोदर अर्थात पेट में पानी भरना, इसके पंचांग का क्वाथ बनाकर पिलाने से मूत्र वृद्धि होकर जलोदर मिटता है। मासिक धर्म की अधिकता, इसकी जड़ को चावलों के मांड के साथ देने से स्त्रियों की मासिक धर्म में अधिक रुधिर का निकलना बंद हो जाता है। प्रायिक ज्वर, इसके कोमल पत्ते और काली मिर्चों को पीसकर उनकी जायफल के समान गोली बनाकर देने से मलेरिया बुखार और फिर फिर कर आने वाला बुखार छूट जाता है। मुखपाक, इसके पत्तों को पत्थर पर पीसकर और उसकी चटनी से कुल्ला करने से मुखपाक मिटता है। रक्त प्रदर, इसकी जड़ के चूर्ण को चावलों के पानी के साथ दो तीन दिन तक देने से रक्त प्रदर मिटता है।
मूत्र संबंधी रोग, मिश्री के साथ इसके पंचांग का क्वाथ पिलाने से मूत्रकच्छ और सब प्रकार के मूत्र रोग मिटते हैं। और अंत में बात करें इसकी मात्रा की, तो इसके पत्तों की साधारण मात्रा तीन ग्राम तक है और इसके पंचांग की साधारण मात्रा पाँच ग्राम। इसके अलावा वैद्य के अनुसार जो मात्रा आपको बताई जाए वह आप उपयोग करें। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ में। बाकी स्वस्थ रहो, रोज लो मौज लो।